Hello friend, welcome to my channel. आस्तीन का design बनाने के लिए हमने एक लंबा सा कपड़ा लिया है। कपड़े की लंबाई साढ़े ग्यारह इंच है, चौड़ाई हमने तीन इंच ली है। कपड़े के पीछे हमने बकरम को चिपकाया है। अब हम स्केल लेंगे। स्केल की सहायता से हमें कपड़े के ऊपर ऐसे लाइन अप करना है। जितना हमारा स्केल का चौड़ाई है उतना चौड़ाई हमें ऐसे नाप कर लाइन अप कर लेना है। इस तरीके से लाइन अप करने के बाद अब हम एक लंबा सा डोरी लेंगे। डोरी को हम कपड़े के ऊपर यहाँ पर लगाएंगे और जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में डोरी को ऐसे लगाकर सिलाई चला लेंगे। हाँ, एक बात और फ्रेंड, हमें सिलाई दूसरे कलर के धागे से चलानी है। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, मैं डोरी के ऊपर दूसरे कलर के धागे से सिलाई चला रही हूँ। बिल्कुल इसी तरीके से इस लाइन को कंप्लीट कर लेना है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद हम बीच में से कपड़े को फोल्ड करेंगे। एक बराबर में कपड़े को ऐसे फोल्ड करने के बाद अब हम इसके किनारे के साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। तो ये देखिए, हमने सीधी सिलाई चला ली है। अब हमें किनारे के साइड से हल्का हल्का एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। चौकोर शेप में कटा हुआ हम छोटे छोटे साइज में ढेर सारा कपड़ा लेंगे, जिसकी लंबाई और चौड़ाई दो इंच है। कपड़े को हमें फोल्ड करके यहाँ किनारे की साइड में लगाना है और इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। ये देखिए, एक के बाद एक सारे कपड़े को फोल्ड करके यहाँ पर लगाकर सिलाई चला लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। बिल्कुल इसी तरीके से सेम साइज का हमें एक और ऐसी design बना लेनी है। अब हम एक लंबा सा कागज़ लेंगे। कागज़ के ऊपर हमें design को ऐसे लगाना है और किनारे के साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। यहाँ से हम धागे को कट करेंगे। अब हमें यहाँ पर एक इंच की चौड़ाई नापकर टिक लगानी है। जहाँ पर हमने टिक लगाया है वहाँ पर हमें दूसरे साइड की design को लगाना है और एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। दोनों design के बीच में हमने एक इंच का गैप रखा है। अब हम यहाँ से एक्स्ट्रा कागज़ को कट कर लेंगे। design के लंबाई के बराबर हमें आस्तीन का कपड़ा लेना है। ये देखिए, आस्तीन की लंबाई और design की लंबाई दोनों सेम है। आस्तीन की चौड़ाई हमने एक साइड से छः इंच ली है। बीच में से हम कपड़े को दो भागों में कट कर लेंगे और इसे ऐसे फोल्ड करके किनारे की साइड में लगाएंगे। अब हम एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाते हुए हमें कपड़े को टाइटली खींचना है।
जिससे हमारे design में परफेक्ट फिनिशिंग आएगी। यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से design के दूसरे साइड में आस्तीन के कपड़े को ज्वाइंट कर लेंगे। तो ये देखिए, दोनों साइड में हमने आस्तीन के कपड़े को ज्वाइंट करते हुए इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब हम धागे को कट करेंगे और एक लंबा सा कपड़ा लेंगे, जिसकी चौड़ाई हमने तीन इंच ली है। इस कपड़े को यहाँ पर ऐसे लगाएँगे और किनारे के साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। कपड़े को यहाँ किनारे की साइड से हल्का हल्का हमें कट कर लेना है। अब हम इसे सीधा करेंगे और ऐसे फोल्ड करेंगे। ऐसे फोल्ड करके ऊपर की साइड से एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, कपड़े को फोल्ड करके सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम धागे को कट कर लेंगे और किनारे के साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को भी। इस तरीके से इस design को तैयार करने के बाद अब हमें design में डोरी को ज्वाइंट करना है। तो ये देखिए, ये रहा हमारा डोरी। इसे सेफ्टी पिन की मदद से design में ऐसे लगाएंगे। बिल्कुल इसी तरीके से आपको design में अच्छे से डोरी को लगा लेना है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें। तो ये देखिए, डोरी को हमने design में अच्छे से लगा लिया है। अब हम एक छोटा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े के कोने की साइड में डोरी को ऐसे लगाकर कपड़े को फोल्ड करके सिलाई चला लेंगे। अब हम कपड़े को सीधा करके एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से दूसरे डोरी में भी हम फुलैना लगाकर तैयार कर लेंगे। डोरी में इस तरीके से फुलैना लगाने के बाद अब हमें सुई धागा की मदद से design में मोती को लगा देना है। मोती को लगाने के बाद अब हम design के पीछे की साइड से कागज़ को निकाल लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ से हमें कागज़ को निकाल लेना है। कागज़ को निकालने के बाद हमारा design कंप्लीट हो चला है। आपको ये design कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video.